Hello friends, welcome back to my channel. मैं संध्या और आप देख रहे हो Sandhya Silai design. Friends, आज की इस वीडियो में हम लोग बहुत ही ब्यूटीफुल सी स्लीव्स की डिज़ाइन देखने वाले हैं। तो इसके लिए हमने पहले अस्तर और मेन फैब्रिक की स्लीव्स को सेम वैसे ही बना लेना है जैसे हम बनाते हैं। तो मेन फैब्रिक के सीधे साइड में अस्तर को रखा और आगे से सिलाई लगा दिया। इसके बाद मार्जिन को हमने अस्तर की साइड को करा और फिर से एक बार सिलाई लगा दिया। अब हम इसको सीधे साइड से ऊपर से एक बार फिनिशिंग वाली सिलाई लगा देंगे। तो चलो यहाँ पर हम सिलाई लगा लेते हैं। ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा लिया। अब इसको पलट करके ले लेंगे और फिर मेन फैब्रिक और अस्तर फैब्रिक को जोड़ लेंगे। तो चलो यहाँ पर भी हम साइड साइड से बड़े बखिया से सिलाई लगा लेते हैं। तो ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा लिया। अब इसके बाद जो भी एक्स्ट्रा का फैब्रिक है उसे हमें अस्तर वाले फैब्रिक के बराबर से कटिंग कर देनी है। तो चलो हम इसे कट कर लेते हैं। तो ये हमने यहाँ पर इसे कट कर लिया है। तो ये हमारी पूरी स्लीव्स बन के रेडी हो गई है, देख सकते हो। अब चलो यहाँ पर हम डिज़ाइन जो बनाएंगे तो वो कैसे बनाएंगे, तो सेम तरीके से दूसरी स्लीव्स को भी हमने तैयार कर लिया है। अभी चलो यहाँ पर हम इसकी डिज़ाइन कैसे तैयार करेंगे, तो इसके लिए हमको पेपर पेस्टिंग चाहिए। तो अभी हम इसको साइड में रख देते हैं, पेपर पेस्टिंग ले लेते हैं। तो ये हमने पेपर पेस्टिंग ले लिया। तो ये हमारा गले से निकला हुआ पेपर पेस्टिंग है, तो इसीलिए मैं इसी का यूज़ कर लूँगी, जिससे कि मतलब वेस्ट भी ना हो और काम भी हो जाएगा। तो चलो हमारा ये डबल फोल्ड में है और डबल फोल्ड में ही दोनों को हमने रखा हुआ है। तो दो लेंगे क्योंकि हमें दो स्लीव्स बनानी है, तो हमने यहाँ पर पेपर पेस्टिंग दो लिया हुआ है। ऊपर से एक लाइन खींच देंगे, इस तरीके से एक लाइन खींच लेनी है। ये हमने यहाँ पर लाइन खींच लिया। अब इसकी चौड़ाई कितनी ले जाएंगे, तो यहाँ पर हमको जितना स्पेस चाहिए, तो हम यहाँ पर ले रहे हैं पूरा डेढ़ इंच, डेढ़ डेढ़ पूरा तीन इंच हमारा ये स्पेस ऊपर की साइड को हो जाएगा। और हाफ इंच हमें यहाँ पर मतलब मार्जिन लेना होगा, तो ये हमने यहाँ पर ले लिया। और इसकी लंबाई हम ले रहे हैं साढ़े चार इंच और इसके बाद आगे की साइड हाफ इंच यहाँ पर भी मार्जिन लेंगे, ठीक। तो यहाँ पर अब हम क्या करेंगे, इस वाले निशान से इस वाले निशान को इस तरीके से मिलाते हुए लाइन खींच देंगे। और जो हमने मार्जिन का पॉइंट दिया है उस पॉइंट से और हाफ इंच आगे की साइड को इस तरीके से लाइन खींच देंगे। तो हमने यहाँ पर लाइन खींच लिया। अब क्या करेंगे, इसको ऊपर से पहले तो बराबर करेंगे, बराबर नहीं है तो इसको हम बराबर कर लेंगे। बराबर करने के बाद यहाँ पर इस तरीके से कटिंग करेंगे। तो चलो इस तरीके से ये हमने यहाँ पर कटिंग कर लिया। अब ऐसे ही हम यहाँ पर अंदर से भी इसको कटिंग कर लेंगे, क्योंकि ये हमारा चिपकाने वाला पेपर पेस्टिंग है।
तो देखो इस तरीके से यहाँ पर ऊपर से भी कटिंग कर लेना है। यहाँ पर अंदर का स्पेस हमें निकालना है, तो ये हमने यहाँ पर कट कर लिया। तो ये हमारा जो पैटर्न होगा ये कुछ इस तरीके से निकल के आएगा, देख सकते हो। अब जैसे हमने इसको कटिंग किया है सेम ऐसे ही इस पे इसी को रख के इसकी भी कटिंग कर लेंगे। तो इस तरीके से इसको रखेंगे, पिन से इसे सिक्योर कर लेंगे और बराबर से इसकी कटिंग कर लेंगे। तो पिन से सिक्योर कर लिया जिससे कि हमारा पेपर पेस्टिंग इधर उधर ना हो और दोनों का बराबर ही निकल के आए हमारे डिज़ाइन दोनों स्लीव्स के लिए, ठीक। तो ये हमने यहाँ पर कट कर लिया। अब कट करने के बाद हमको अब अपना मेन फैब्रिक लेना है। मेन फैब्रिक के उल्टे साइड में इनको हम इस तरीके से रखेंगे। जो हमारा चिकना वाला भाग है उसको हम कपड़े की तरफ को रखेंगे और बस यहाँ पर इसमें प्रेस लगा लेंगे। तो अभी मेरे पास लाइट नहीं है तो मैंने प्रेस वगैरह नहीं लगाया है। अभी हम क्या करेंगे, इनको इस तरीके से कटिंग कर लेंगे। यहाँ पर अगर आप प्रेस से चिपका लोगे तो और भी अच्छी फिनिशिंग आएगी। वैसे यहाँ पर मैंने काम चलाने के लिए अपना काम कर लिया है। तो यहाँ पर अब हम क्या करेंगे, हाफ हाफ इंच दोनों साइड से कपड़े, मतलब चारों साइड से कपड़े को बचा के रखा और इसको हम इस तरीके से अंदर के साइड को फोल्ड करते हुए सिलाई लगा देंगे। तो बस अंदर की साइड को इसको फोल्ड करते जाना है और सिलाई लगा देना है। तो ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा लिया। सेम ऐसे ही दूसरा वाला भी हम बना लेंगे। तो ये हमने यहाँ पर दोनों बना लिया है। अब यहाँ पर हम अपनी स्लीव्स ले लेंगे। स्लीव्स लेने के बाद इसको हम इस तरीके से फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद इसको हम इस तरीके से अच्छे से हाथ से प्रेस कर देंगे, एक तह बनाएंगे और उसी तह के ऊपर हम यहाँ पर लाइन खींच लेंगे। सेंटर हमें निकालना है इसका स्लीव्स का। तो हमने यहाँ पर सेंटर निकाल लिया और अपने डिज़ाइन का भी सेंटर निकाल के रखा हुआ है। और डिज़ाइन का सेंटर निकालने के बाद इसको हम इस तरीके से रखेंगे। तो सेंटर से सेंटर दोनों को मिलाते हुए यहाँ पर हमने रखा है और बस यहाँ पर साइड साइड से बिल्कुल पेपर पेस्टिंग के बगल बगल से सिलाई लगानी है। ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा लिया। अब सिलाई लगाने के बाद देखो ये हमने सिलाई लगा लिया। अब इसको हम अंदर से कटिंग कैसे करेंगे, तो सबसे पहले इसको ऐसे फोल्ड कर लेंगे। फोल्ड करने के बाद बीच में एक कट लगा लेंगे यहाँ पर। तो ये हमने छोटा सा कट्स लगा लिया है। कट्स लगाने के बाद अब हम यहाँ पर कटिंग कर लेंगे। तो थोड़ा थोड़ा सा साइड से फैब्रिक बचाएंगे और बीच का कपड़ा कट कर देंगे। अब इसके बाद यहाँ पर हम छोटे छोटे से कट्स लगा लेंगे, हल्के हल्के से कट्स लगाएंगे इस तरीके से। और फिर इसको हम अंदर की साइड को ऐसे फोल्ड कर लेंगे। फोल्ड करने के बाद अब हम यहाँ पर सिलाई लगाएंगे ऊपर से। तो चलो यहाँ पर हम सिलाई लगा लेते हैं। बिल्कुल बगल बगल से जब हम सिलाई लगा देंगे तो हमारे इस डिज़ाइन में अच्छी फिनिशिंग आ जाएगी। तो ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा लिया। अब ये सिलाई लगाने के बाद यहाँ पर हम डिज़ाइन क्या बनाएंगे, इसके लिए हमने एक पट्टी बनाई हुई है मेन फैब्रिक से ही।
और इस तरीके से साइड से जैसे नाड़ा बनाते हो वैसे हमने इसको बनाया हुआ है। बनाने के बाद बस यहाँ पर अब हम कटिंग करेंगे। तो जो हमारा डिज़ाइन है उसके दोनों साइड से हाफ हाफ इंच हमें मार्जिन लेते हुए पट्टियों को कट कर लेना है। तो इसी तरीके से हमें जितनी भी पट्टियाँ चाहिए बराबर बराबर से हम यहाँ पर कटिंग कर लेंगे। तो ऊपर से बड़ी होते हुए नीचे की साइड को छोटी होते हुए आएंगी हमारी ये पट्टियाँ। तो हमने यहाँ पर कटिंग कर लिया, ठीक। अब यहाँ पर हम जोड़ेंगे तो उल्टे साइड से इसको रखेंगे और उल्टे साइड से यहाँ पर हम जोड़ना शुरू करेंगे। तो बस इस तरीके से इसको रखा और रखने के बाद अब हम यहाँ पर इसे सिल भी देंगे। तो देखो इस तरीके से ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा लिया। सेम ऐसे ही दूसरे साइड भी सिलाई लगा लेंगे। ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा लिया। अब यहाँ पर जो हाफ हाफ इंच एक्स्ट्रा है मार्जिन को उसको हमने यहाँ पर कटिंग कर दिया है और बस इस तरीके से ये हमारी डिज़ाइन बन गई है। अभी यहाँ पर हम सेंटर पर से एक लाइन खींचेंगे और सेंटर पर से लाइन खींचने के बाद यहाँ पर बीच-बीच में हम सब जगह पर मोतियाँ लगाएंगे। तो किस तरीके से लगाएंगे देखो, पहले तो जो हमारी पट्टी है उसको हमें इस तरीके से पकड़ना है और सेंटर से बिल्कुल बीच से हम यहाँ पर सुई को निकालेंगे और फिर इधर का थोड़ा सा कपड़ा पकड़ेंगे और इधर का कपड़ा पकड़ेंगे और बस इसको हम इस तरीके से अच्छे से टाइट करके एक नॉट लगाएंगे। तो यहाँ पर हमारी छोटी सी डिज़ाइन बन के रेडी होगी और यहाँ पर हम मोती लगा देंगे। तो इस तरीके से हमने यहाँ पर एक में मोती लगा दिया। अब जैसे हमने यहाँ पर मोती लगाया सेम ऐसे ही पूरे में मोती बना के रेडी कर लेंगे। ये हमारी स्लीव्स बन के रेडी हो गई है। सेम ऐसे ही हमने दूसरी वाली डिज़ाइन को भी बना के रेडी कर लिया है। तो ये हमारी डिज़ाइन बन के तैयार हो गई है। कैसी लगी है कमेंट्स में ज़रूर बताना और वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना ऐसी ही वीडियोस देखने के लिए। चलो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, राधे राधे।